Hello guys and welcome back to Apna College. This is the web development course और आज के इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले हैं classes. तो बेसिकली यार पिछले वीडियोस के अंदर मैंने ऑब्जेक्ट्स बताए थे और आपको कुछ एक्सरसाइजेस की मदद से ऑब्जेक्ट अच्छे से प्रैक्टिस भी करे थे हमने, है ना। तो इस वीडियो में हम class पढ़ेंगे और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming के अंदर यार class बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और हालांकि यार ये साथ में ही पढ़ाया जाता है, मतलब class और ऑब्जेक्ट एकदम आ, साथ में ही पढ़ाते हैं। और हम यार बाद में इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है वो बिना class के भी JavaScript में बना सकते हैं और उस चीज़ पे यार मैं ज़्यादा फोकस देना चाहता था, इसलिए मैंने यार classes को बाद में रखा और ऑब्जेक्ट्स को पहले रखा था, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं यार class होता क्या है। तो बेसिकली यार class भी एक फंक्शन की तरह ही होता है, एक टेम्पलेट होगा जिसकी मदद से आप एक ऑब्जेक्ट बना सकते हो। जैसे कि आप एक फंक्शन बनाते हो जो कि एक टेम्पलेट होता है, जैसे हमारा कंस्ट्रक्टर फंक्शन एक टेम्पलेट है जिसको हम यूज़ करते हैं और हम हमारे ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं। सिमिलरली class भी एक टेम्पलेट है जिसको हम यूज़ करते हैं और हमारे ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं। और classes को यार हम स्पेशल फंक्शंस भी कहते हैं क्योंकि वो एकदम फंक्शन की तरह ही बिहेव करते हैं। जैसे कि हम एक फंक्शन को डिक्लेयर भी कर सकते हैं और एक एक्सप्रेशन के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब किसी वेरिएबल में भी डाल सकते हैं ना। और वो चीज़ें भी हम डीपली एकदम आगे जाके देखेंगे। अभी के लिए मैं आपको class का सिंटैक्स बताता हूँ। तो दो तरह के सिंटैक्स होगा, एक तो डिक्लेयर करके, एक एक्सप्रेशन के रूप में, है ना। तो सबसे पहले मैं डिक्लेयर करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको लिखना है class, और class एक कीवर्ड है, और उसके बाद में आपको कैपिटल के अंदर आपका जो class का नाम है वो स्टार्ट करना है, मतलब हमारा पास्कल केस यहाँ पे यूज़ हो रहा होगा। और ये भी यार एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन की तरह ही आप मान लो। और सबसे पहले मैं class बना रहा हूँ प्रोडक्ट नाम की, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस खोलने हैं और उसके अंदर फिर से लिखना है कंस्ट्रक्टर। अब कंस्ट्रक्टर क्या करता है, तो कंस्ट्रक्टर बेसिकली यार यहाँ पे कंस्ट्रक्टर फंक्शन है जो कि हम JavaScript में पहले बना रहे थे। class बनाने के लिए हमने एक पूरा कंस्ट्रक्टर फंक्शन बनाया था, लेकिन अब हम class कीवर्ड का जब यूज़ करते हैं तो उसके अंदर प्री डिफाइंड एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन होता है जो कि कुछ पैरामीटर्स एक्सेप्ट करेगा। जैसे कि यहाँ पे हमको क्या देना है, एक तो आइटम नेम, फिर हमारा प्राइस, फिर हमारा डिस्काउंट और लास्ट में हमारा था प्रोडक्ट कोड, ठीक है। तो सेम चीज़ यार यहाँ पे भी हमने दे दी और उसके बाद में वही हमारा this dot item name is equal to item name, है ना। ये चीज़ हमने कंस्ट्रक्टर फंक्शन में जैसे करी थी, सेम टू सेम यार वैसे ही यहाँ पे आपको करना है। तो मैं सबको यार रिप्लेस कर देता हूँ यहाँ पे सारे नाम और उसको डिक्लेयर हमने यहाँ पे कर लिया। तो इसी के साथ यार हमने हमारा class जो है वो बना दिया। अब ये class क्या करेगा, ये class सेम वैसा ही बिहेव करेगा जैसा हमारा कंस्ट्रक्टर फंक्शन बिहेव करता है। तो चलिए यार इसको एक बार यूज़ करते हैं और यहाँ पे मैं ऊपर एक बार कमेंट कर देता हूँ डिक्लेयरिंग a class, ठीक है। और उसके बाद में हमको इसको यूज़ करना है, तो यूज़ करने के लिए यार जैसे आप कंस्ट्रक्टर फंक्शन को यूज़ करते हो सेम वैसा ही प्रोसीजर है। तो लेट पेंसिल, यहाँ पे मैं प्रोडक्ट का नाम लिख रहा हूँ, is equal to new product, और उसके अंदर हम हमारा नाम और वो सब जो भी पास करते हैं वो पास करेंगे। और यहाँ पे यार आप कंस्ट्रक्टर फंक्शन जो हमने अंदर लिखा है ना उसमें पास कर रहे हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिख देंगे पेंसिल, और उसके बाद में हम हमारा जो प्राइस है वो पास कर देंगे, जो कि हम यहाँ पे ट्वेंटी रख रहे हैं। उसके बाद में डिस्काउंट इज़ टू परसेंट और यहाँ पे प्रोडक्ट कोड है पी टेन, ठीक है। तो ये हमारा पहला जो ऑब्जेक्ट है वो बन चुका है। अब इसको आउटपुट करवा के देख लेता हूँ। तो सेव करते हैं और यहाँ पे मैं लिखता हूँ पेंसिल, तो आप देख सकते हो यार ये हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो हमें दिख रहा है और सेम वही तरीका हमने यूज़ किया है जो हमने कंस्ट्रक्टर में यूज़ किया था, बट यहाँ पे जो सिंटैक्स है वो डिफरेंट है, ठीक है। तो एक बार हम एक्सप्रेशन यूज़ करके ऑब्जेक्ट बना के देख लेते हैं, ठीक है ना। तो उसके लिए यार हम एक कांस्टेंट वेरिएबल बनाते हैं जिसका नाम मैं रख रहा हूँ कैपिटल में प्रोडक्ट, और फिर हम वन रखते हैं यार क्योंकि दोनों के नाम सेम नहीं हो सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे मैंने लिखा const one is equal to class, और ये जो सेम चीज़ है ना वो आपको यहाँ पे लिखनी है, और जो आपका class का नाम है वो आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो जैसे कि यार प्रोडक्ट वन जो है उसको हम यूज़ करके एक class बना, ऑब्जेक्ट बनाएंगे, लेकिन जो ऑब्जेक्ट का नाम होगा वो प्रोडक्ट ही रहने वाला है। तो देखते हैं यार कैसे होता है ये। तो यहाँ पे फिर से मैंने एक नया वेरिएबल बनाया जिसका मैं नाम लिख रहा हूँ chair is equal to new product one, ठीक है। प्रोडक्ट वन हमने न्यू प्रोडक्ट वन लिखा है, लेकिन जो class का नाम होने वाला है ना वो प्रोडक्ट रहने वाला है। वो हम देखेंगे कैसे। तो पहले तो मैं इसका नाम दे देता हूँ चेयर, और उसके बाद में हम यहाँ पे प्राइस लिखते हैं। तो प्राइस हमारा फोर नाइन्टी नाइन लिखते हैं यहाँ पे, और डिस्काउंट हम लिखते हैं फिफ्टीन परसेंट, और लास्ट में हमारा जो कोड है वो हम लिखते हैं सी टेन, ठीक है। तो ये हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली चेयर लिखेंगे तो आप देख सकते हो यार जो ऑब्जेक्ट है वो आ रहा है। और सबसे पहले आपका जो class का नाम है वो भी दिख रहा है प्रोडक्ट। अब एक और तरीका है इसको देखने का, तो यहाँ पे चेयर डॉट नेम अगर आप करो, सॉरी चेयर नहीं, प्रोडक्ट वन जो कि हमारी आ, हमने कांस्टेंट वेरिएबल बनाई है, उसके आगे आप डॉट नेम लिखोगे तो वो आपको class का जो नाम है वो दिखा देगा जो कि हमारा प्रोडक्ट है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे ये प्रोडक्ट जो है वो हटा दोगे तो आपकी class का नाम रहेगा प्रोडक्ट वन, सिमिलरली, है ना। अगर आप यहाँ पे चेक करो सेम तरीके से प्रोडक्ट वन डॉट नेम, तो इसलिए यार आपने यहाँ पे अगर प्रोडक्ट नहीं लिखा है तो आपका जो नाम है वो वही रहता है जो आपने वेरिएबल का नाम लिखा है, ठीक है। बस यार आप समझ गए होंगे कैसे हम यहाँ पे एक्सप्रेशन की मदद से एक class बनाते हैं और एक class को कैसे हम डिक्लेयर करते हैं, दोनों चीज़ें हमने देख ली है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट चीज़ हम देखते हैं यार गेटर और सेटर मेथड। तो एक class जब हम बनाते हैं तो उसके अंदर हम गेटर और सेटर मेथड को सेट कर सकते हैं और ये क्या काम आते हैं वो हम देखते हैं। तो गेटर मतलब होता है कि यार आपको कोई वेरिएबल देखना है और आपको एक फंक्शन मिलेगा जिसकी मदद से आप यार उन वेरिएबल का जो वैल्यू है वो एक्सेस कर सकते हो। और सिमिलरली यार सेटर मेथड का मतलब होता है यार आप किसी भी वेरिएबल को सेट कर सकते हो उस पर्टिकुलर मेथड से, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक गेटर बनाते हैं, तो यहाँ पे लिखना है आपको गेट डिस्काउंट वैल्यू, ये हमारा फंक्शन है और इसके अंदर हमको रिटर्न क्या होगा, रिटर्न होगा दिस डॉट डिस्काउंट, ठीक है। तो ये हो गया एक गेटर मेथड। सिमिलरली अगर हम सेटर बनाएं तो यहाँ पे आपको लिखना होगा सेट और यहाँ पे आप क्या कर लो, गेट लिख दो और डिस्काउंट का जो डी है वो हमने कैपिटल कर लिया और सिमिलरली यार यहाँ पे सेट करके डी लिख दिया तो ये सेट डिस्काउंट वैल्यू हो गया। यहाँ पे एक वैल्यू आएगी और वो जो वैल्यू होगी वो इसके अंदर हम पास करेंगे, ठीक है। और रिटर्न हम कुछ नहीं करेंगे, रिटर्न हम कुछ नहीं करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यार दो मेथड हमने बना दिए हैं, एक गेटर और एक सेटर। अब चलिए इसका यूज़ करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम यार गेटर का यूज़ करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा chair dot get discount value, तो इसका आप देख सकते हो आउटपुट आ रहा है 15। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे लिखूँ chair dot set discount value is equal to और हम वैल्यू देते हैं यहाँ पे 10, और फिर से अगर मैं गेट करूँ तो यहाँ पे 10 आ रहा है। मतलब आपने सेटर की मदद से सेट किया और गेटर की मदद से गेट किया और दोनों अच्छे से वर्क कर रहे हैं। और यही फंक्शन होता है यार सेटर और गेटर का कि एक में आप सेट कर सकते हो कुछ भी वैल्यू को और गेटर में कुछ भी गेट कर सकते हो, ठीक है। तो हम यूजुअली यार ऐसे बहुत सारे गेटर और सेटर फंक्शंस बनाते हैं एक class के अंदर, ताकि यार बाद में जब भी हमको कोई वैल्यू सेट करनी हो या फिर गेट करनी हो तब हम डायरेक्टली वैल्यू को ना सेट करें, हम इन कीवर्ड्स का यूज़ करके एक फंक्शन बना सकते हैं और उसको यूज़ करके हमारी जो वैल्यूज़ है वो हम सेट और गेट कर सकते हैं, ठीक है। अब सिमिलरली आप कोई मेथड बनाना चाहते हो तो भी आप इसमें बना सकते हो, जैसे कि हमने डिस्काउंट मेथड बनाया था पिछले वीडियोस के अंदर, तो सिमिलरली यार इसके अंदर भी हम डिस्काउंट मेथड बना के देख लेते हैं। तो कुछ नहीं यार, सिंपली हमको फंक्शन का नाम लिखना होता है और यहाँ पे हमारे फंक्शन का नाम होने वाला है डिस्काउंट वैल्यू और उसके अंदर हम क्या भेजेंगे, तो हमको यार कुछ भेजने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि डिस्काउंट ऑलरेडी सेट है, प्राइस ऑलरेडी सेट है, हमको सिर्फ यहाँ पे रिटर्न करवाना है। और ये भी यार एक गेटर की तरह काम कर सकता है, मतलब हम इसी चीज़ को अगर यहाँ पे ऊपर गेटर पेस्ट, गेटर में पेस्ट कर ले, आगे गेट लिख दे, तो हमको फिर से हमारे जो पैरेंथेसिस है वो नहीं लगाने पड़ेंगे। अभी अगर मैं इसको कॉल करूँगा तो मेरे को पैरेंथेसिस लगाने पड़ेंगे, ये देखना। अगर मैं यहाँ पे multiply by price divide by hundred करता हूँ और सेव करके अगर मैं सिंपली यहाँ पे चेयर डॉट डिस्काउंट वैल्यू लिखता हूँ, डिस्काउंट वैल्यू, तो आप देख सकते हो यार सिंपली लिखने पर हमारा एफ आ जाता है, मतलब ये फंक्शन आउटपुट कर देगा, बट कॉल करने के लिए मेरे को पैरेंथेसिस लगाने पड़ते हैं। और कॉल करने के यार बाद भी हमारा जो आउटपुट है वो गलत आ रहा है क्योंकि यहाँ पे दिस नहीं लगाया मैंने। सेव किया और सेम हमने लिखा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारी वैल्यू है प्राइस को मल्टीप्लाई करके कितना अपनी रुपीज़ में वैल्यू आती है वो हमको दिख रही है, है ना। अब अगर मैं इसके आगे गेट लिख दूँ तो आप देख सकते हो यार हमको अब पहले तो इसको सेव कर लेता हूँ, यहाँ पे सिर्फ इतना लिखना है, हमको पैरेंथेसिस लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यार ये एक फंक्शन नहीं है, ये अब एक गेटर बन गया है, ठीक है। तो ये सारे तो हमने बेसिक कॉन्सेप्ट्स जो है वो कवर कर लिए हैं। अब हमको क्या करना है, अब हम थोड़े से एडवांस या फिर थोड़े से टिपिकल टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं दिखाऊंगा कि कैसे हम एक class को एक्सटेंड कर सकते हैं। और class हम बनाते हैं यार तो यही मेन फीचर है जो हम यूज़ में ले सकते हैं, बजाय कि हम अगर फंक्शनल programming करते हैं तो उसके अंदर हम ये वाली चीज़ें जो हम अभी मैं आपको बता रहा हूँ वो नहीं कर सकते हैं। अभी तक जो हमने गेटर सेटर पढ़ा था वो भी हम फंक्शनल programming जो कि हम कंस्ट्रक्टर फंक्शन या फिर फैक्ट्री फंक्शन लिखते हैं उसमें पॉसिबल नहीं है। सिमिलरली यार ये जो अभी हमें एक्सटेंड बता रहा हूँ कैसे हम एक class को एक्सटेंड करते हैं वो भी फंक्शनल programming में नहीं कर सकते हैं, मतलब फंक्शंस की मदद से नहीं कर सकते हैं। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming इसीलिए हम यूज़ करते हैं Javascript के अंदर, ठीक है, क्योंकि हम एक class को एक्सटेंड कर सकते हैं। अब एक्सटेंड का क्या मतलब है वो मैं आपको जब यूज़ करके बताऊंगा तभी समझ में आएगा। अभी के लिए मैं इसको कमेंट आउट कर रहा हूँ नीचे वाले एग्जाम्पल को, और सिर्फ हम ऊपर वाले class को डिक्लेयर करके जो हम यूज़ करते कर रहे थे उसी की मदद से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इन सबको हटा रहा हूँ, खाली नेम रखते हैं, और उसके बाद में एक मेथड बना रहा हूँ, और ये सारी चीज़ें मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ, तो आप भी मेरे साथ साथ यार लिख दीजिए जो भी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है। और ये जो पैरामीटर्स पास किए हैं उसको भी हम हटा देते हैं, और यहाँ पे हमको एक मेथड बनाना है जिसका नाम रख रहा हूँ मैं गेट आइटम नेम, ठीक है। और उसके बाद में ये क्या रिटर्न करेगा आपको पता ही होगा, रिटर्न करेगा ये दिस डॉट आइटम नेम, ठीक है। तो और इसके साथ में यार हम एक स्ट्रिंग अटैच कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा दिस सॉरी आइटम नेम जो भी होगा इज़ अ प्रोडक्ट, ठीक है। तो अब इससे क्या पता चल रहा है, इससे ये पता चल रहा है कि ये जो आइटम है वो एक प्रोडक्ट class का पार्ट है, ठीक है। हम इससे ये बताना चाह रहे हैं। अब अगर मैं इस class को एक्सटेंड करूं तो वो कैसे करते हैं एक बार मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पे हमको एक नई class बनानी पड़ेगी, और एक्सटेंडिंग का मतलब है मैं इस जो मेन class है उसका एक सब class बना रहा हूँ, मतलब उसका एक चिल्ड्रन बना रहा हूँ जो कि उसके जस्ट नीचे आएगा। मतलब इसी का पार्ट होने वाला है, प्रोडक्ट का पार्ट होने वाला है। तो जैसे कि मान लो आप एक कैटेगरी बना रहे हो जिसके अंदर आप प्रोडक्ट class को यूज़ करना चाहते हो, लेकिन बहुत सारे प्रोडक्ट्स होने वाले हैं, तो आप उसमें सब कैटेगरी जो है उसके लिए एक सब class बना रहे हो। तो सब class का क्या नाम हो सकता है? तो किसी भी प्रोडक्ट की कैटेगरी को ले लो, जैसे कि आप फर्नीचर ले सकते हो जो कि एक प्रोडक्ट की कैटेगरी है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं फर्नीचर, सॉरी फर्नीचर, ठीक है, और उसके बाद में आप लिखोगे एक्सटेंड्स कीवर्ड, ये जो कीवर्ड है इसका यूज़ करना है, और बाद में आपको लिखना है प्रोडक्ट, ठीक है, ये आपको लिख देना है। उसके बाद में क्या करना है, उसके बाद में आपको कंस्ट्रक्टर फंक्शन का यूज़ करना है। तो यहाँ पे हमने लिखा कंस्ट्रक्टर और पास क्या करोगे, वही जो आपने यहाँ पे किया था आइटम का नेम, और उसके बाद में हम यहाँ पे एक फंक्शन को कॉल करेंगे जिसका नाम है सुपर। अब सुपर क्या करता है वो मैं दो सेकंड में आपको बताता हूँ। पहले हम देख लेते हैं कि यार इसका यूज़ और इसका यूज़ करने में क्या डिफरेंस आता है, फिर मैं बताऊंगा यार सुपर मैंने क्यों लिखा और इसका क्या काम है, ठीक है। अभी के लिए आप जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे का वैसे सेम लिख दीजिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा गेट आइटम नेम, सेम नाम का मैंने एक फंक्शन बनाया, कुछ हम इसमें पास नहीं कर रहे हैं, और इसमें हम रिटर्न करते हैं, हम यहाँ पे रिटर्न करेंगे इज़ अ फर्नीचर, ठीक है। तो इससे ये पता चल रहा है कि ये फर्नीचर class का पार्ट है, और यहाँ पे ये पता चल रहा है कि ये प्रोडक्ट class का पार्ट है। मतलब ये जो ऑब्जेक्ट हम बनाएंगे वो प्रोडक्ट class से बनाए, लेकिन ये ऑब्जेक्ट जो हम बनाएंगे वो फर्नीचर class से बनाए। तो जैसे कि पेंसिल जो है वो प्रोडक्ट class से बनाए, लेकिन अब मैं नीचे से ये चेयर उठा लेता हूँ और इस चेयर को मैं ऊपर रख देता हूँ और ऑन कमेंट करते हैं और यहाँ लिखते हैं हम फर्नीचर, ठीक है। तो दो चीज़ हमने बना दी है, एक तो पेंसिल और एक चेयर। अब मैं सेव करता हूँ, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, दोनों फंक्शंस को यूज़ करके देख लेते हैं। दोनों क्ला, class के हमने ऑब्जेक्ट तो बना ही लिए, ठीक है। तो पेंसिल डॉट क्या लिखना है, गेट आइटम नेम, और जैसे ही हम इसको कॉल करेंगे तो आप देख सकते हो पेंसिल इज अ प्रोडक्ट, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे चेयर लिख दूं तो हमारा आउटपुट जो है वो बदल जाएगा। अब आप देख सकते हो चेयर इज अ फर्नीचर, क्यों? क्योंकि यार यहाँ पे हमने कॉल किया है गेट आइटम नेम और इसके अंदर क्या रिटर्न हो रहा है, ये। सिमिलरली अगर हम प्रोडक्ट class की बात करें तो उसके अंदर क्या रिटर्न हो रहा है, उसके अंदर इज अ प्रोडक्ट रिटर्न हो रहा है। इसीलिए यार इन दोनों का जो आउटपुट है उसमें डिफरेंस आ रहा है। अब यार ये जो एक्स्ट्रा पैरामीटर्स है इसको हटा देते हैं, है ना। और अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे कि यार ये सुपर फंक्शन क्या है। तो बेसिकली यार सुपर फंक्शन अपने जो पेरेंट class है जो कि प्रोडक्ट है उसके कंस्ट्रक्टर को कॉल करता है। वापस से बता रहा हूँ कि ये जो सुपर फंक्शन है वो अपने पेरेंट class के कंस्ट्रक्टर को कॉल करता है। तो जब आप यहाँ पे सुपर लिख के कुछ भी पास करते हो तो वो चीज़ यहाँ पे पास हो रही है, ठीक है। आ, मैं आपको यहाँ पे कंसोल करूँगा ना तो अच्छे से आपको समझ में आएगा। यहाँ पे लिखेंगे पास्ड बाय फर्नीचर, ठीक है, और यहाँ पे प्लस करके आइटम नेम लिख देते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कंस्ट्रक्टर हम इसका कॉल ना भी करें तो हमने खाली इस फर्नीचर को कॉल किया है। तो अगर हम कोई नॉर्मली class बनाते हैं तो उसकी कोई पेरेंट class नहीं होती है, है ना। इसी वजह से हमको सुपर का कॉल करना ज़रूरी नहीं होता है। लेकिन अगर आप इस फर्नीचर की बात करो तो उसका पेरेंट है, और अगर आप पेरेंट को भी सेट करना चाहो तो आप यहाँ पे सुपर फंक्शन का यूज़ करोगे, जिससे क्या होगा, पेरेंट कंस्ट्रक्टर कॉल होगा और उस कॉल में जो हमारा आउटपुट आ रहा है वो आपको यहाँ पे दिखेगा। जैसे मैं इसको सेव करता हूँ, पास्ड बाय फर्नीचर, और आगे आ रहा है चेयर जो कि हमारा आइटम का नेम है, है ना। तो वो चीज़ आपको समझ में आ गई होगी कि कैसे हम सुपर फंक्शन की मदद से कंस्ट्रक्टर को कॉल करते हैं उसके पेरेंट के। और ये चीज़ बहुत ज़रूरी होती है, अगर आप रिएक्ट या कोई दूसरी फ्रेमवर्क सीखोगे तो उसके अंदर हम सुपर फंक्शन का बहुत ही ज़्यादा यूज़ लेते हैं, ठीक है। तो I hope यार मैंने आपको classes अच्छी तरह से बता दिए हैं सारे बेसिक्स, और बाकी थोड़ी एडवांस चीज़ें हम धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे पढ़ते रहेंगे, है ना। तो प्रोसेस जो है वो चलता रहेगा, चीज़ें हम नई नई सीखते रहेंगे। बेसिक्स मैंने आपकी क्लियर कर दी हैं। तो बस इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अब मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए see ya, have a great day and I will surely catch you up guys in the next one.